Hello friends, nootan's world DMK आप सबों का बहुत बहुत स्वागत करती है। आज मैं आप सबों के लिए बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही यमी रेसिपी लेके आई हूँ। यदि आप मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बगल में आने वाले बेल आइकन को भी क्लिक कर लें ताकि मेरी वीडियो की सभी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। फ्रेंड्स, आज मैं आप सबों के लिए Aloo Suji Cutlet लेके आई हूँ जो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है, बहुत ज़्यादा टेस्टी है और साथ ही बहुत जल्दी बन के रेडी हो जा हो जाने वाली रेसिपी है। और आपके घर में जो इंग्रेडिएंट है ना, बस उसी से आप बहुत ही आसानी से ईजिली रेडी कर लेंगे। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। ये शाम के नाश्ते के लिए परफेक्ट रेसिपी है फ्रेंड, इसे ज़रूर ट्राई करें, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने एक कप sooji लिया है, जिसे सेमोलिना भी कहते हैं और rava भी कहते हैं। और यहाँ थ्री फोर्थ कप मैंने यहाँ दही लिया हुआ है, ये दही घर का ही है। और यहाँ पे एक चम्मच मैंने जीरा लिया है, गोटा जीरा है। और ये मैंने करी पत्ता को कट करके रखा हुआ है, बारीक कट कर लिया है। चार पांच करी पत्ता को लेके आप कट कर लें। और यहाँ पे दो हरी मिर्च को मैंने यहाँ बारीक कट कर लिया है, उसे भी ले लिया है। और यहाँ अदरक और लहसुन को मैंने ग्रेट कर लिया है कद्दूकस में, तो कद्दूकस में ग्रेट कर लें या फिर आप इसका पेस्ट भी ले सकते हैं। और यहाँ पे मैंने एक प्याज को बारीक कट कर लिया है, तो ये प्याज को भी मैंने इसमें डाल दिया। अब ये मैंने आलू उबला हुआ लिया है, दो उबला हुआ आलू मैंने यहाँ लिया है और इसे मैंने हाथ से ही बस मैश कर लिया है। और अब मैं यहाँ स्वाद अनुसार नमक डाल रही हूँ। और यहाँ पे मैंने धनिया का पाउडर और गरम मसाला का पाउडर दोनों को मिला के एक चम्मच लिया है। और ये सभी को अब अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी। ये देखिए इस तरह से, इसमें कोई भी पानी को आपको ऐड नहीं करना है फ्रेंड, इसी से ये मिक्स हो जाएगी, बहुत ही अच्छी पेस्ट बन के रेडी हो जाती है। तो ये देखिए इसकी पेस्ट बहुत ही अच्छे से रेडी हो गई है। बस आपको ये करनी है कि अच्छे से मिक्स कर लेना है। और ये देखिए बहुत ही अच्छी पेस्ट रेडी हो चुकी है कटलेट के लिए। तो अब मैं इसे रेस्ट के लिए फाइव मिनट्स छोड़ दूँगी। तो पाँच मिनट के लिए मैंने इसे ढक के रख दिया है साइड। और ये पाँच मिनट के बाद अब मैं इसे आपको दिखा रही हूँ। देखिए फ्रेंड, ये बहुत ही अच्छी से पूरी तरह से ये मिक्स अच्छी अच्छी पेस्ट बन गई है। और बहुत ही जितनी sooji जितनी मोटी मोटी दाना थी वो भी सॉफ्ट हो चुकी है। तो अब मैं इसे एक बार और मिक्स कर लेती हूँ। तो ये मैंने मिक्स कर लिया अच्छे से। अब हाथ में ज़रा सा मैं पानी लगा ले रही हूँ और बस पानी लगा करके इस तरह से आप छोटी छोटी पेड़ा या फिर कटलेट बना लें। इस तरह से देखिए हाथ में पानी लगाने से आपके हाथ में वो बिल्कुल भी नहीं चिपकेगी। ये देखिए फ्रेंड कितनी ईजिली बन जा रही है। तो बस आपको इसी तरह से रेडी कर लेनी है सभी को। और अब मैं यहाँ पे तेल को गर्म होने के लिए रखी हुई हूँ। तेल को आपको फुल फ्लेम में गर्म कर लेना है और उसके बाद इसकी फ्लेम को लो कर देना है। जब आप इसमें कटलेट डाल रहे हो उस समय आप फ्लेम को एकदम लो करके बनाएं और वो पहले से गर्म रहेगी और बस आपको लो फ्लेम में उसके बाद बनाना है।
तो इस तरह से इसे पलटते पलटते आपको अलट पलट करके अच्छे से पका लेना है लो फ्लेम में। तो लो फ्लेम में बनाएंगे फ्रेंड तो ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनती है और अंदर से अंदर से पूरी अच्छी तरह से पक जाएगी। देखिए फ्रेंड कितनी अच्छी कलर आई हुई है। इसी तरह से मैंने सभी को बना लिया है। बस आपको गर्म कर देना है तेल को फुल फ्लेम में, उसके बाद लो कर लेना है, उसके बाद आपको लो फ्लेम में ही इसे पकाना है। बस आपको इस चीज़ का ध्यान रखनी होगी। और ये जो है लो फ्लेम में, लो टू मीडियम फ्लेम में बहुत ही क्रिस्पी बनती है और अंदर तक पूरी तरह से पकती है। यदि आप तेल ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं तो आप इसे सेलो फ्राई भी कर सकते हैं या फिर तवा में सेक करके भी बहुत ही अच्छी इसकी कटलेट रेडी होती है। तो मैंने यहाँ पे डीप फ्राई किया है, आप इसे सेलो फ्राई करके बहुत ही अच्छा पका सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, इसी तरह से मैंने सभी को रेडी कर लिया। कितनी अच्छी कलर आई हुई है और बहुत ही अच्छी कटलेट हमारी बनकर रेडी हो गई है। तो अब चलिए सर्व करते हैं। तो सर्व करने के लिए देखिए मैंने यहाँ पे दही और टमाटो सॉस के साथ यहाँ सर्व किया है, दही की चटनी के साथ और टमाटो सॉस के साथ।
दही की चटनी की रेसिपी मैंने
आपसे लास्ट वीडियो में शेयर किया था, तो उसे आप जो इसके साथ ट्राई करें बहुत टेस्टी लगती है।
तो ये तो रेडी हो गई आलू
Sooji की कटलेट। और ये अब मैं जा रही हूँ खाने, और आपको अब ट्राई करनी है और ट्राई करके आप मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मुझे विश्वास है आप सबों को ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। ये खाने में बहुत टेस्टी होती है और शाम के नाश्ते के लिए परफेक्ट ब्रेकफास्ट है।
तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी?
यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर क्लिक कर लें, और यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें और बगल में आने वाले बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि मेरी वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे।
तो हमारे साथ बने रहने के लिए आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद।
Thanks for watching and see you next time. Bye.